हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल perfect pharmacy पे। मैं हूं सुनीता कंवर और आज के वीडियो के अंदर जो हम Pharmaceutics फर्स्ट की यूनिट सेकंड डिस्कस कर रहे थे उसी को कंटिन्यू करेंगे। तो लास्ट टू वीडियोस के अंदर हमने जो Powders वाला टॉपिक है वो कवर करा था एंड आज के वीडियो के अंदर हम जो liquid dosage form वाला टॉपिक है उसे कंप्लीट करेंगे। सो, इसके अंदर जो जो टॉपिक्स हमें डिस्कस करने सबसे पहले आते हैं advantages and disadvantages of liquid dosage form, then excipients used in formulation of liquid dosage form and solubility enhancement techniques. तो ये तीन मेन टॉपिक्स जो है वो हमें liquid dosage form के अंदर डिस्कस करने हैं। नोट्स जो है फर्स्ट सेमेस्टर के सारे के सारे वो आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मिल जाएंगे, उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। सो, चलिए आज का टॉपिक जो है वो स्टार्ट करते हैं जो कि liquid dosage form. So liquid dosage form से सिंपली हम लोग क्या समझते हैं कि कोई भी जो ड्रग है वो जब लिक्विड फॉर्म में होती है तो उसे जो है liquid dosage form of drug कहा जाता है। अब जो ये liquid dosage form होती है इसे इंटरनली भी यूज़ करा जा सकता है, एक्सटर्नली भी यूज़ करा जाता है एंड पेरेंटल यूज़ जो है वो भी इसका किया जा सकता है, मतलब इंजेक्शन के थ्रू भी liquid dosage form को दिया जा सकता है। एंड liquid dosage form के अंदर सिंपली एंड जो जनरल एग्जांपल हमारे पास आते हैं वो आ गए सिरप के। जैसे कफ सिरप होता है तो वो लिक्विड फॉर्म में होता है, तो वो एक एग्जाम्पल है liquid dosage form का। नाउ जो liquid dosage form है ये भी दो टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट आता है monophasic liquid dosage form and second आता है biphasic liquid dosage form. So इन दोनों के बारे में हम जो थर्ड यूनिट है उसके अंदर डिटेल के अंदर अच्छे से डिस्कस करेंगे। जैसे मोनोफेजिक dosage form जो है इसके अंदर एग्जाम्पल आते हैं सिरप्स हो गए, माउथ वॉश हो गए, एलिक्सिर्स हो गए, लिनिमेंट हो गए, लोशन हो गए। एंड दूसरे जो बाईफेजिक liquid dosage form आते हैं इसके अंदर सस्पेंशन एंड इमल्शन जो है वो आते हैं। तो अच्छे से डिटेल के अंदर हम इसे थर्ड यूनिट के अंदर डिस्कस करेंगे। तो ये जो था ये बेसिक इंट्रोडक्शन था liquid dosage form का। ना हम लोग देखते हैं कि जब कोई भी ड्रग liquid dosage form के अंदर होती है तो उस फॉर्म के अंदर उसका एडवांटेजेस जो है वो क्या-क्या होते हैं। सो, इसका फर्स्ट एडवांटेज ये होता है कि ईजियर टू स्वेलो, मतलब जब कोई एक ड्रग लिक्विड फॉर्म के अंदर होती है तो उसे स्वेलो करना जो है वो ईजी होता है। मतलब जैसे हम टैबलेट फॉर्म के अंदर या फिर ये कहें कि सॉलिड फॉर्म के अंदर अगर कोई ड्रग होती है तो उसे जो स्वेलो करना होता है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, बट अगर कोई ड्रग लिक्विड फॉर्म में होती है तो उसे बहुत ही ईजिली स्वेलो किया जा सकता है। Second is distribution is better. तो जब एक ड्रग जो है वो लिक्विड फॉर्म के अंदर होती है तो उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है बॉडी के अंदर वो ज़्यादा अच्छा होता है एज़ कंपेयर टू जो सॉलिड dosage form का होता है। एंड जब डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा होता है तो साथ ही साथ क्या होता है, इसका जो ऑनसेट ऑफ एक्शन होता है, मतलब किसी भी ड्रग को हम लोग क्यों लेते हैं, जब किसी को कोई बीमारी होती है तभी वो किसी ड्रग को लेता है एंड वो ड्रग जो है वो उस बीमारी को ठीक करती है। तो ये चीज़ जो है वो ये कहलाती है कि ये ड्रग जो है वो अपना एक्शन प्रोड्यूस कर रहा है। तो जो एक्शन प्रोड्यूस होता है वो liquid dosage form से जो होता है वो ज़्यादा क्विक होता है एज़ कंपेयर टू जो सॉलिड dosage form से होता है। नेक्स्ट इज़ मोर इकोनॉमिकल, मतलब जब ड्रग जो है वो liquid dosage form के अंदर होती है तो वो ज़्यादा इकोनॉमिकल होती है, मतलब थोड़ी सस्ती होती है as compare to solid dosage form. Next is easily administer. तो ये वही पॉइंट हो गया ईजियर टू स्वेलो। अगर कोई भी ड्रग लिक्विड फॉर्म के अंदर होगी तो उसे एडमिनिस्टर करना मतलब किसी भी पेशेंट के द्वारा लेना जो है वो ईजी रहेगा as compare to solid dosage form.
Next is dose can be adjusted. तो जब कोई भी ड्रग liquid form के अंदर होती है तो उसके डोज को जो है एडजस्ट किया जा सकता है, मतलब उसे थोड़ा बहुत कम ज़्यादा करा जा सकता है अगर वो liquid form के अंदर है तो। लेकिन अगर वो सॉलिड फॉर्म के अंदर है एंड सॉलिड के अंदर भी टैबलेट फॉर्म के अंदर है तो उसके डोज को एडजस्ट नहीं करा जा सकता। अब वो टैबलेट जितने एम जी की होगी उतने की ही ली जाएगी एंड उसे एडजस्ट इस तरीके से नहीं किया जा सकता। Next is more absorption. Liquid dosage form के अंदर क्या होता है कि कोई भी ड्रग जो ली जाती है उसका एब्जॉर्प्शन जो है वो ज़्यादा होता है as compare to solid dosage form. So ये जो थे ये सारे एडवांटेजेस थे। अगर कोई भी ड्रग liquid dosage form के अंदर होती है तो हमें ये सारे एडवांटेजेस जो है वो मिलते हैं। नाउ नेक्स्ट आते हैं डिसएडवांटेजेस, मतलब कोई भी ड्रग अगर liquid dosage form के अंदर है तो उसके डिसएडवांटेजेस क्या होंगे। सो, सबसे फर्स्ट आता है लेस स्टेबल, मतलब अगर ड्रग जो है वो liquid form के अंदर होगी तो वो कम स्टेबल होती है एज़ कंपेयर टू अगर ड्रग जो है वो सॉलिड फॉर्म के अंदर होगी। Second is more chances of microbial contamination. तो जब कोई भी ड्रग जो है वो liquid form के अंदर होती है तो जो माइक्रोब से कंटामिनेशन के चांसेस होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि अगर कोई भी ड्रग liquid form के अंदर है एंड अगर उसे खुला छोड़ दिया जाता है तो बहुत ही जल्दी उसके अंदर माइक्रोब्स एंटर कर जाते हैं एंड वो ड्रग जो है वो ख़राब हो जाती है। Next is masking of unpleasant taste is difficult. तो जब कोई ड्रग liquid form के अंदर होती है तो क्या होता है उसका जो ख़राब टेस्ट होता है, मतलब या तो जो कड़वा टेस्ट होता है उसे मास्क करना, मतलब उसे नॉर्मल टेस्ट के अंदर कन्वर्ट करना जो है वो थोड़ा डिफिकल्ट होता है एज़ कंपेयर टू जो सॉलिड dosage form के अंदर होता है। Next is administration of correct dose is less. तो liquid dosage form के अंदर क्या होता है कि एग्जैक्ट या फिर करेक्ट डोज जो है वो नहीं दिया जाता, क्योंकि क्या होता है कि जनरली हमने देखा है कि दवाई के साथ में एक ढक्कन आता है तो कुछ लोग क्या करते हैं कि उस ढक्कन को पूरा ही भर लेते हैं, कुछ लोगों को मार्क दिख जाता है कि यहाँ पर फाइव एम एल है, यहाँ पर टेन एम एल है, तो वो उस हिसाब से लेते हैं, तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। तो इस वजह से liquid dosage form के अंदर जो करेक्ट डोज का एडमिनिस्ट्रेशन है वो नहीं हो पाता है। तो ये थे सारे advantages and disadvantages of liquid dosage form. Now next topic हमारे पास आता है excipients used in formulation of liquid dosage form. तो इसका सिंपली क्या मतलब होता है, एक्सिपिएंट का मतलब हमें पता है कोई भी ड्रग होती है तो सिर्फ ड्रग ही हमें नहीं दी जाती है, ड्रग के साथ में कुछ एडिशनल चीज़ें भी यूज़ होती हैं, उन्हें जो है एक्सिपिएंट्स कहा जाता है। मतलब मेन सॉल्ट जो हो गया वो तो ड्रग हो गई, उसके साथ में जो और एक्स्ट्रा चीज़ें यूज़ होती हैं जैसे कि सॉल्वेंट के रूप में वाटर यूज़ हो गया, अल्कोहल यूज़ हो गया एंड कलरिंग एजेंट हो गए, फ्लेवरिंग एजेंट हो गए, ये सब जो है जो एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड होती है मेन सॉल्ट के अलावा उन्हें जो है Excipients कहा जाता है। तो यहाँ पर हमें ये देखना है कि जब एक liquid dosage form को बनाया जाता है तो उसके अंदर Excipients जो है वो क्या-क्या यूज़ होते हैं उसे बनाने के अंदर। तो यहाँ पर हमारे पास सेवन Excipients के नाम लिखे हुए हैं, इनके एग्जाम्पल्स एंड ये होते क्या हैं वो चीज़ हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो, सबसे फर्स्ट हमारे पास आते हैं प्रिजर्वेटिव्स। सो प्रिजर्वेटिव सिंपली होते क्या हैं, ये वो सब्सटेंसेस होते हैं जो क्या करते हैं किसी भी ड्रग को ख़राब नहीं होने देते। एंड जब प्रिजर्वेटिव को किसी भी ड्रग के अंदर ऐड करा जाता है तो इससे क्या होता है कि ड्रग जो है वो ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए स्टेबल हो जाती है। जैसे कि एग्जाम्पल आता है बेंजोइक एसिड को प्रिजर्वेटिव के रूप में यूज़ करा जाता है, देन फिनॉल को भी यूज़ करा जाता है एंड बेंजोनियम क्लोराइड जो है उसे भी प्रिजर्वेटिव के रूप में यूज़ किया जाता है। नाउ नेक्स्ट हमारे पास जो एक्सिपिएंट आते हैं वो आते हैं एंटीऑक्सीडेंट।
एंटीऑक्सीडेंट क्या होते हैं कि कोई भी ड्रग जो है उसका ऑक्सीडेशन होने से ये एजेंट जो है वो रोक देते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि ड्रग जो है वो ज़्यादा टाइम तक स्टेबल फॉर्म के अंदर एग्जिस्ट करती है। क्योंकि अगर किसी भी ड्रग का ऑक्सीडेशन हो जाएगा तो इससे क्या हो जाएगा कि वो ख़राब हो जाएगी, तो एंटीऑक्सीडेंट जो है वो उसे ज़्यादा देर तक स्टेबल रहने में मदद करते हैं। अब एंटीऑक्सीडेंट के लिए हमारे पास एग्जाम्पल आते हैं जैसे कि ई डी टी ए हो गया, जो कि ethylene diamine tetra acetic acid होता है, जो कि एक किलेटिंग एजेंट होता है। देन इसके अंदर आ गया ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी टोलुइन, जिसे बी एच टी भी कहा जाता है। देन इसके अंदर आ गया ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी एनाइजोल, जिसे बी एच ए भी कहा जाता है। ये सारे जो हैं ये एंटीऑक्सीडेंट के एग्जाम्पल हो गए। नेक्स्ट हमारे पास आते हैं स्वीटनिंग एजेंट। तो कोई भी सॉल्ट होता है या कोई भी ड्रग जो है उसका बिटर टेस्ट होता है, मतलब कड़वा टेस्ट होता है, तो उसे ठीक करने के लिए क्या होता है कि स्वीटनिंग एजेंट को यूज़ करा जाता है, जिससे कि थोड़ा सा उसका टेस्ट जो है वो ठीक हो जाए। इसके अंदर हमारे पास एग्जाम्पल आते हैं जैसे कि सुक्रोज हो गया, माल्टोज हो गया, लैक्टोज हो गया, फ्रक्टोज हो गया, सॉर्बिटोल हो गया, मैनिटोल हो गया, एस्पार्टम हो गया, सैकेरिन हो गया। ऐसे बहुत सारे जो एजेंट्स हैं उन्हें स्वीटनिंग एजेंट के रूप में यूज़ करा जाता है। नेक्स्ट आते हैं फ्लेवरिंग एजेंट। फ्लेवरिंग एजेंट क्या करते हैं, किसी भी ड्रग के अंदर फ्लेवर प्रोवाइड कराते हैं जिससे कि किसी भी पेशेंट को ड्रग को लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत ना हो। इसके अंदर एग्जांपल आता है जैसे कि वेनीला हो गया, ऑरेंज हो गया, इस तरीके से ये जो है फ्लेवरिंग एजेंट होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आते हैं कलरिंग एजेंट। कलरिंग एजेंट क्या करते हैं कि ड्रग के अंदर कलर प्रोवाइड करते हैं। जैसे हमने देखा है ड्रग्स जो है वो बहुत ही अलग अलग कलर की होती है, जैसे कुछ तो जो है येलो कलर की होती है, कुछ ब्लू कलर की होती है, कुछ पर्पल कलर की भी होती है। तो इस तरीके से कलरिंग एजेंट की मदद से जो है किसी भी ड्रग के अंदर कलर जो है वो आता है। नाउ नेक्स्ट हमारे पास जो Excipient आते हैं वो आते हैं बफर। बफर क्या होते हैं? बफर ऐसे एजेंट होते हैं जो किसी भी सोल्यूशन की पीएच को चेंज नहीं होने देते हैं। अब कोई भी ड्रग बनाई गई है और उसका एक पर्टिकुलर पीएच दिया गया है तो वो पीएच पर ही वो ड्रग जो है वो स्टेबल रहती है। अगर उसका पीएच ऊपर नीचे हो गया तो उससे क्या होगा कि वो ड्रग ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए बफर्स को यूज़ करा जाता है जिससे कि उसका पीएच मेंटेन रहे एंड ड्रग जो है वो स्टेबल फॉर्म के अंदर एग्जिस्ट करे। इसके अंदर हमारे पास एग्जाम्पल आते हैं जैसे कि फॉस्फेट बफर हो गए, कैल्शियम बफर हो गए। नेक्स्ट आता है विस्कोसिटी कंट्रोलिंग एजेंट। तो सबसे पहले विस्कोसिटी का क्या मतलब होता है कि कोई भी जो लिक्विड है उसके अंदर जो रेजिस्टेंस टू फ्लो होता है, मतलब एक लिक्विड है, मतलब वाटर जो है वो बहुत ही ईजिली फ्लो करता है क्योंकि उसके अंदर विस्कोसिटी जो है वो होती ही नहीं है या बहुत ही कम होती है। वहीं अगर हम बात करें हनी की, मतलब शहद की, अगर वो फ्लो करता है तो वो क्या करता है, वो बहुत ही ईजिली फ्लो नहीं करता क्योंकि उसकी विस्कोसिटी जो है वो बहुत ही ज़्यादा होती है। तो विस्कोसिटी का सिंपली हम लोग ये मतलब मान सकते हैं कि कोई भी लिक्विड जो है वो कितना गाढ़ा है, या फिर अगर हम इसकी डेफिनेशन देखें तो विस्कोसिटी का मतलब होता है रेजिस्टेंस टू फ्लो, मतलब किसी भी लिक्विड को फ्लो होने में जो रेजिस्टेंस प्रोवाइड होता है उसे विस्कोसिटी कहा जाता है। तो जो liquid dosage form के अंदर ड्रग्स होती है उसके अंदर विस्कोसिटी कंट्रोलिंग एजेंट को डालना भी ज़रूरी होता है, जिससे कि उसकी विस्कोसिटी जितनी हमने रखी है जिसके अंदर वो स्टेबल रहता है उसी जगह पर उसकी विस्कोसिटी जो है वो फिक्स रहे एंड वो ऊपर नीचे ना हो। इसके लिए विस्कोसिटी कंट्रोलिंग एजेंट्स को भी यूज़ करा जाता है। अब इसके अंदर एग्जाम्पल आते हैं जैसे कि मिथाइल सेल्यूलोज आ गया, सोडियम कार्बोक्सी मिथाइल सेल्यूलोज आ गया, इन्हें जो है विस्कोसिटी कंट्रोलिंग एजेंट के रूप में यूज़ करा जाता है। तो ये थे सारे Excipients जिन्हें liquid dosage form की फॉर्मुलेशन के अंदर, मतलब liquid dosage form को बनाने के लिए यूज़ करा जाता है।
नाउ नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास आता है Solubility enhancement techniques. मतलब किसी भी लिक्विड के अंदर कोई चीज़ सॉल्यूबल हो रही है नहीं हो रही, तो उस Solubility को एनहांस करना, उसके लिए जो techniques यूज़ होती है उन्हें कहा जाता है Solubility enhancement techniques. तो सिंपली ऐसी techniques जो कि Solubility जो है उसे इंक्रीज करने में मदद करती है। तो यहाँ पर हमारे पास सात techniques है जिनके द्वारा क्या करा जाता है, Solubility को इंक्रीज किया जाता है। अब Solubility जो होती है, मतलब कोई भी जो एक पर्टिकुलर सॉल्यूट है वो कितना सॉल्वेंट के अंदर सॉल्यूबल है, उसके लिए हमारे पास कुछ टर्म्स आती हैं जैसे कि very soluble, freely soluble, soluble, sparingly soluble. तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको पता होनी चाहिए कि मतलब वेरी सॉल्यूबल का क्या मतलब है, फ्रीली सॉल्यूबल का क्या मतलब है। तो ये चीज़ें जो है फर्स्ट semester के अंदर ही क्लियर हो जानी चाहिए, क्योंकि आगे के सेमेस्टर्स के अंदर भी सीधे वर्ड्स आएंगे कि ये वाली चीज़ जो है वो इस चीज़ के अंदर इतनी सॉल्यूबल होती है, वेरी सॉल्यूबल होती है, फ्रीली सॉल्यूबल होती है। तो ये चीज़ हमें फर्स्ट semester के अंदर ही क्लियर हो जानी चाहिए कि वेरी सॉल्यूबल का क्या मतलब होता है, फ्रीली सॉल्यूबल का क्या मतलब होता है। एंड ये चीज़ जो है वो हमने एनालिसिस के अंदर डिस्कस करी थी, वहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है वो यहाँ पर हमें पता होनी चाहिए। नाउ फर्स्ट टेक्निक हमारे पास आती है पीएच एडजस्टमेंट। सो पीएच एडजस्टमेंट के अंदर क्या होता है, कोई भी एक पर्टिकुलर जो सॉल्यूट होता है वो एक सॉल्वेंट के अंदर किसी पर्टिकुलर पीएच के अंदर डिजॉल्व होता है, क्योंकि क्या होता है कि जो पोलर सॉल्यूट होते हैं वो पोलर सॉल्वेंट के अंदर बहुत ही ईजिली सॉल्यूबल होते हैं, वहीं जो नॉन पोलर सॉल्यूट होते हैं वो नॉन पोलर सॉल्वेंट के अंदर बहुत ही ईजिली सॉल्यूबल होते हैं। तो इस तरीके से जो पीएच होता है वो भी Solubility को इफेक्ट करता है। जैसे कि जो वीक एसिड या फिर वीक बेस होते हैं उसकी जो एक्वस Solubility होती है वो सोल्यूशन जो है उसके पीएच से इफेक्ट होती है, एंड उसकी Solubility को जो है इंक्रीज करा जा सकता है पीएच को एडजस्ट करके। अब जो पीएच का एडजस्टमेंट है वो दो तरीके से हो सकता है, या तो वहाँ पर सॉल्ट का फॉर्मेशन कर दिया जाए या फिर क्या करा जाए कि वहाँ पर बफर को ऐड कर दिया जाए। तो इन दो तरीकों से जो है पीएच को एडजस्ट किया जा सकता है। ठीक है, तो फर्स्ट हमारे पास हो गया पीएच एडजस्टमेंट, जिसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, Solubility को इंक्रीज करने के लिए पीएच जो है उसे एडजस्ट कर लेते हैं। नाउ सेकेंड जो टेक्निक आती है हमारे पास वो आती है कॉम्प्लेक्सेशन। कॉम्प्लेक्सेशन का सिंपली क्या मतलब होता है कि जो मेटल आयंस होते हैं वो लीगेंड्स के साथ में जो है बॉन्ड बनाते हैं, तो जो स्ट्रक्चर बनता है उसे कहा जाता है कॉम्प्लेक्स, एंड इस प्रोसेस को कहा जाता है कॉम्प्लेक्सेशन। अब कॉम्प्लेक्सेशन से क्या होता है कि जब एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो जाता है तो उस कंप्लीट कंपाउंड की जो Solubility होती है वो इंक्रीज हो जाती है। तो जैसे कोई भी पुअरली सॉल्युबल ड्रग होगी, मतलब कोई एक ऐसी ड्रग जो कि बहुत ही ईजिली सॉल्युबल नहीं होती है, तो उसके लिए क्या करते हैं कि उस ड्रग का एक सॉल्युबल मटेरियल के साथ में कॉम्प्लेक्स बनाया जाता है, जिससे कि उसकी Solubility जो है वो इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, तो इस तरीके से कॉम्प्लेक्सेशन प्रोसेस जो है ये भी Solubility को इंक्रीज करने में मदद करता है। नेक्स्ट हमारे पास आता है surface active agents. Surface active agents जो है इन्हें सर्फेक्टेंट्स भी कहा जाता है। ये क्या करते हैं कि जैसे सॉल्यूट जो है वो सॉल्वेंट के अंदर अच्छे से डिजोल्व नहीं हो पा रहा, तो जब हम सरफेस एक्टिव एजेंट्स या फिर सर्फेक्टेंट्स को उसके अंदर ऐड कर देते हैं, इससे क्या होता है कि दो लिक्विड्स के बीच में जो इंटरफेशियल टेंशन होती है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट जो है वो एक दूसरे के अंदर बहुत ही ईजिली सॉल्यूबल हो जाते हैं। तो इस तरीके से सरफेस एक्टिव एजेंट्स जो है वो Solubility को इंक्रीज करने में मदद करते हैं।
सिंपली क्या होता है कि कोई भी एक सॉल्यूट सॉल्वेंट के अंदर सॉल्युबल नहीं है तो उसके अंदर सरफेस एक्टिव एजेंट्स या फिर सर्फेक्टेंट्स को ऐड कर दिया जाता है, जिसकी मदद से जो इंटरफेशियल टेंशन होता है उन दोनों के बीच का वो कम हो जाता है, इस वजह से Solubility जो है वो इंक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट आता है को-सॉल्वेंसी। इसके अंदर भी सेम वही होता है कि जब एक कोई भी ड्रग जो है वो एक सॉल्वेंट के अंदर अच्छे से डिजॉल्व नहीं हो पाती है तो क्या करते हैं कि उसके अंदर एक एडिशनल सॉल्वेंट जो है उसे ऐड कर दिया जाता है, जिसकी मदद से क्या होता है कि जो ड्रग है वो ईजिली उस सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व हो जाती है, ईजिली सॉल्युबल हो जाती है। तो इस तरीके से Solubility जो है वो इंक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट टेक्निक आती है माइक्रोनाइजेशन। इस टर्म का सिंपली ये मतलब होता है कि किसी भी ड्रग के जो पार्टिकल्स है उसके साइज़ को छोटा करना जो है वो माइक्रोनाइजेशन कहा जाता है। तो जब हम किसी भी ड्रग के पार्टिकल साइज़ को छोटा कर देते हैं तो उससे क्या होता है, सरफेस एरिया जो है वो बढ़ जाता है, और जब किसी भी ड्रग का या किसी भी पार्टिकल का सरफेस एरिया बढ़ता है तो उसकी Solubility जो है वो भी बढ़ जाती है। तो इस तरीके से माइक्रोनाइजेशन जो है वो Solubility को इंक्रीज करने में मदद करता है। नेक्स्ट आता है केमिकल मॉडिफिकेशन। तो इसका तो सिंपली ये मतलब हो गया कि कोई भी ड्रग जो है वो एक सॉल्वेंट के अंदर डिजॉल्व नहीं हो पा रही है, तो केमिकली उस ड्रग का जो है मॉडिफिकेशन कर दिया जाता है जिससे कि वो ईजिली उस सॉल्वेंट के अंदर डिजॉल्व हो सके। जैसे कोई भी ड्रग या मॉलिक्यूल जो है वो वाटर के अंदर अच्छे से सॉल्युबल नहीं है तो उसके अंदर हम केमिकल मॉडिफिकेशन क्या करेंगे कि उसे ज़्यादा पोलर बनाने की कोशिश करेंगे। जब वो ज़्यादा पोलर हो जाएगा तो वाटर के अंदर ईजिली सॉल्युबल हो जाएगा। नाउ लास्ट टेक्निक जो आती है वो आती है हाइड्रोट्रोपिज्म। हाइड्रोट्रोपिज्म का क्या मतलब होता है, कोई भी जो है वाटर इनसॉल्युबल ड्रग होती है, मतलब ऐसी ड्रग जो कि वाटर के अंदर सॉल्युबल नहीं होती है, तो उसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, एक सेकेंडरी सॉल्वेंट को ऐड कर देते हैं, जिसकी मदद से क्या होता है कि उसकी जो एक्वस Solubility है वो इंक्रीज हो जाती है, मतलब वो ड्रग जो है वो वाटर के अंदर सॉल्युबल हो जाती है। अब इसके अंदर क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन में हम उस सेकेंडरी सॉल्वेंट या फिर कुछ एडिटिव्स को ऐड करते हैं, जिसकी मदद से क्या होता है कि वो वाटर के अंदर ईजिली सॉल्युबल हो जाते हैं। तो सो हाइड्रोट्रोपिज्म इसके अंदर क्या है, वाटर कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है, तो इसके अंदर एक्वस Solubility जो होती है किसी भी सब्सटेंस की या किसी भी ड्रग की, उसे इंक्रीज करा जाता है। एंड वो किस तरीके से इंक्रीज़ करा जाता है कि एक एडिशनल सॉल्वेंट को उसके अंदर हम ऐड कर देते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है उसकी Solubility जो है वाटर के अंदर इंक्रीज़ हो जाती है। तो इस तरीके से ये सारे मेथड्स थे हमारे पास Solubility को एनहांस करने के लिए। तो यहाँ पर हमें आज जो टॉपिक्स डिस्कस करने थे वो कंप्लीट होते हैं। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी डाउट आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए एंड चैनल को सपोर्ट करने के लिए।